हेलो चिल्ड्रन, अभी मैंने पार्ट वन में आपको लास्ट टाइम कर्ता कारक पढ़ाया था कि कारक होता क्या है। कारक का मीनिंग होता है करने वाला, जिसमें हमने बताया कि कारक कितने होते हैं, कारक विभक्तियाँ कितनी होती हैं, सात। आप सभी को पता ही होगा, प्रथमा, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी और सप्तमी। तो हम सेकंड नंबर पे आ गए कर्म कारक द्वितीय विभक्ति में। आइए जानते हैं कर्म कारक क्या होता है। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ कर लें, और अगर आपको कर्ता कारक के बारे में पढ़ना है तो आप पार्ट वन देखिए उसके लिए, तभी आपको आगे समझ में आएगा। कर्तुरीप्सिततम कर्म, किसी वाक्य में प्रयोग किए गए पदार्थों में से कर्ता जिसको सबसे अधिक चाहता है, यानी कि कर्ता जिसको सबसे अधिक चाह रहा है, जो भी चीज़ करना चाह रहा है, जैसे राम फल खाता है, तो यहाँ पे राम क्या है, सबसे अधिक किसको चाह रहा है, फल को, तो यहाँ पे क्या कारक हुआ, कर्म कारक। अर्थात जिस पर क्रिया के व्यापार का फल समाप्त होता है उसे क्या कहते हैं, कर्म कारक। कर्म कारक में जैसे कि इसमें लिखा हुआ है कर्म कारक द्वितीय विभक्ति, तो इसमें कौन सी विभक्ति का प्रयोग हो रहा है, द्वितीय विभक्ति का, और इसका चिन्ह क्या है, को। जैसे कर्म, जैसे कर्ता कारक में ने कहीं छिपा हुआ होता है और कहीं पर दिया हुआ होता है, तो यहाँ पर भी सेम कहीं पर को छिपा हुआ होता है और कहीं पर दिखता है। जैसे स नाटकम पश्यति, वह नाटक को देखता है, तो यानी कि इसमें नहीं दे रखा वह नाटक को देखता है, पर अगर आप लिख देंगे तो रॉन्ग भी नहीं है, और नहीं लिखेंगे तो एक सेंटेंस फॉर्मेशन बढ़िया है। लेकिन हमें समझना है कि वह नाटक देखता है, तो यहाँ पर सबसे अधिक कर्ता किसको चाह रहा है, नाटक को। जैसे राम फल खाता है तो राम सबसे अधिक किसको चाह रहा है, फल खाने को। गजः पत्राणि खादति, तो हाथी पत्ते खाता है, तो सबसे ज्यादा हाथी किसको चाह रहा है, पत्तों को। अब नेक्स्ट है अनुक्ते कर्मणि द्वितीय, यानी कि अनुक्त कर्म में द्वितीय विभक्ति होती है। कर्म कारक में अभी बताया था राम है स्वजनकम वंदते, राम अपने पिताजी को प्रणाम करता है। आगे आया क्रिया विशेषणे क्लीकत्वमेकम वचनंच, यानी कि क्रिया विशेषण बताने में भी द्वितीय विभक्ति होती है, लेकिन यह क्या करता है, सिर्फ नपुंसकलिंग एक वचन में होना चाहिए क्रिया विशेषण जब हम प्रयोग करते हैं। जैसे मोहन शीघ्रम धावती, मोहन तेज दौड़ता है, तो यहाँ पे कैसे दौड़ रहा है, तेज, तो यहाँ पर कौन सी विभक्ति का प्रयोग होगा, शीघ्रम। और वैसे देखा जाए तो यहाँ पर अव्यय भी है, और अव्यय के साथ जो है वो हमारा कर्ता कारक भी यूज होता है, लेकिन यहाँ पे शीघ्रम क्या है, क्रिया विशेषण का काम कर रहा है, तेज दौड़ता है। गीता मधुरम वदति, गीता मीठा बोलती है या प्रिय बोलती है, तो यहाँ पे क्या हो गया, ये किसका काम कर रहा है, क्रिया विशेषण का। कर्ता क्या है, कर्ता कर्म, ये कर्ता हो गया गीता और ये हो गया कर्म, मधुरम वदति। और भी बातें हैं इसमें, और भी सूत्र आ रहे हैं। अकथितम च, यानी कि संस्कृत में सोलह ऐसी द्विकर्मक धातुएं हैं जिनके योग में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग किया जाता है।
जैसे संस्कृत में दुहु दोहना, याच मांगना, पच पकाना, दंड दंड देना, रुद्ध घेरना या रोकना, प्रच्छ पूछना, ची इकट्ठा करना, चुनना या बटोरना, ब्रू बोलना या कहना, शास उपदेश देना, मथ मथना, मुश चुराना, नी ले जाना, ह्री हरण करना या चुराना, कृष खोद कर निकालना या खींचना, वह ढोना। ये सोलह धातुएँ और इसके अर्थ वाली अन्य धातुएँ द्विकर्मक यानी कि दो अर्थ वाली होती हैं और इनके योग में भी द्वितीय विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। जैसे आइए एक सेंटेंस आगे कुछ एग्जाम्पल गिवन है वो हम देखते हैं। गाम दोग्धि पे, गाय से दूध, गाय से दूध दोहता है। अब जहाँ पे आ गया दुहु धातु तो उससे पहले कौन सी विभक्ति आ गई? गाय में, गा में गाम, गो मूल, इसका मूल शब्द बनेगा गो, तो इसका गो का क्या बनेगा? गाम। गाम क्या है? द्वितीय एक वचन। सीता स्वमात्रम मोदकम याचते, सीता अपनी माता जी से लड्डू मांगती है, यानी कि याच धातु में क्या आ गया? मोदकम। मोदकम में कौन सी विभक्ति आ गई? द्वितीय। स तंडुलान ओदनम पचती, वह चावलों से भात पकाती है। अब पच धातु के योग में ओदनम आ गई द्वितीय विभक्ति। गुरु छात्रम शतपणकम दंड्यति, शिक्षक छात्र पर सौ पैसों का दंड देता है। दंड देने में कौन सी आ गई? द्वितीय, यानी कि द्विकर्मक धातु है, यहाँ पे दोनों में आ रही है, दोनों में। ये देखिए यहाँ पर भी तंडुलान ओदनम, यहाँ पे तंडुलान जो है ये द्वितीय बहुवचन है, और यहाँ पे छात्रम छात्र पर, हालाँकि छात्र पर देखा जाए तो यहाँ पे सप्तमी बता रहा है हिंदी करें तो अनुवाद, लेकिन यहाँ पे दंड धातु के योग में ये द्विकर्मक धातु है, इसलिए छात्रम शतपर्णकम आ गया। आगे देखते हैं और जनाः नेतार्यम प्रश्नम पृच्छन्ति, मनुष्य नेता से प्रश्न पूछते हैं, तो पृच्छ धातु के योग में भी द्वितीय, और देखो नेतारम में भी द्वितीय और प्रश्नम में भी। आचार्य शिष्यम धर्मम ब्रूते, आचार्य शिष्य को धर्म का उपदेश देता है। अब हालाँकि यहाँ पे आ गया धर्म का, लेकिन ब्रू धातु के योग में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग। बच्चे बार बार कह रही हूँ, ये जो सोलह द्विकर्मक धातुएँ दी गई हैं इनके योग में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है। अगर आप इनको रट लेंगे तो आप जब चैप्टर पढ़ते हैं तब ये आपको बहुत हेल्प करेंगे, तब आप कंफ्यूज नहीं होंगे कि ये ऐसा क्यों लिखा हुआ है, क्योंकि जब हम चैप्टर पढ़ते हैं तो इसी के अकॉर्डिंग होता है, क्योंकि जब तक हमारी व्याकरण शुद्ध नहीं होगी तब तक पुस्तक कैसे बनेगी।
आगे आया गत्यर्थ कर्मणि। मैंने बहुत बार चैप्टर में भी बताया कि गमनार्थक धातुओं के योग में, यानी कि गम धातु के योग में या गमनार्थक धातु के योग में भी जहाँ भी जाया जाता है उसमें द्वितीय विभक्ति होती है। गम मीन्स होता है जाना। तो यथा बालक है गृहम गच्छति, बालक घर जाता है तो गृहम में कौन सी आ गई गच्छ से पहले? द्वितीय। सिंह है वनम अटती, सिंह वन में घूमता है। अब ये घूमता है भी किसमें आ गया? जाने में। तो अट धातु भी किसमें आ गई? जाने में। तो ये आ गई द्वितीय। आगे आया काला धनोर अत्यंत संयोगे चाहिए, यानी कि जब कोई काम निरंतर चल रहा है कालवाची में और मार्गवाची में, तो तब समयवाचक शब्दों में भी द्वितीय विभक्ति आती है। जैसे कि स द्वादश वर्षाणि व्याकरणम अपठत, उसने बारह साल तक व्याकरण पढ़ी। तो यानी कि जब काम समय में चल रहा है तब भी द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है। एक और सेंटेंस, त्वम दिनम स्वपिसि, तुम दिन भर सोते हो। यानी कि जब आप कह रहे हो तुम दिन भर सोते हो तो ये किसमें आ गया? कालवाची में आ गया। तो यहाँ पे दिनम में कौन सी भक्ति आ गई? द्वितीय। और इसी प्रकार अभी मैंने इसी के साथ बता दिया था कि कालवाची में और मार्गवाची में, यानी कि दूरीवाचक में, मार्ग के बीच में भी किसी भी प्रकार का व्यवधान ना हो तो वहां पर भी द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है। जैसे एकम क्रोशम पर्वत अस्ति, एक कोस भर में पहाड़ है। आगे देखिए, अधिशींग स्था साम असाम करम, यानी कि शी आ जाए, स्था आ जाए, आ धातु के पूर्व भी अधि उपसर्ग लगे तो, यदि अधि उपसर्ग लग जाए तो अधिकरण की बजाय, यानी कि सप्तमी विभक्ति की बजाय वहां पर द्वितीय विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। जैसे नृपः सिंहासनम अधितिष्ठति, राजा सिंहासन पर बैठता है। अगर यहाँ पे आ जाता अधि ना आता उपसर्ग तो यहाँ पर सिंहासने हो जाता तिष्ठति के साथ, तो यहाँ पर सिंहासने हो जाता। ये तो अधि उपसर्ग लगने पर ये द्वितीय भक्ति का प्रयोग हो गया। मीनिंग सेम है तिष्ठति और अधितिष्ठति का, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ रहा, लेकिन अधि उपसर्ग लगने से यहाँ पर द्वितीय विभक्ति का प्रयोग हुआ है। बालिका पर्यंकम अधिशेते, अब मैंने बताया अधि के योग में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग हो रहा है, नहीं तो ये सप्तमी विभक्ति का प्रयोग होता पर्यंके, लेकिन अधि आ गया इसलिए पलंग पर, यानी कि पर्यंकम द्वितीय एक वचन आ गया, लड़की पलंग पर सोती है।
स बालक है अर्धासनम अध्यास्ते। अब ये क्या हो गया? अधि जमा आस्ते। यहाँ पे संधि भी हो रही है, अधि जमा आस्ते, यानी कि मैंने आपको बताया था कि छोटी ई से पहले, यानी कि ई के बाद अगर कोई भी भिन्न स्वर आ जाए, आस्ते, कोई भी भिन्न स्वर आ जाए तो ये य में बदल जाता है, तो ये बन गया अध्यास्ते। वह बालक, वह लड़का आधे आसन पर बैठता है, अर्धासनम अध्यास्ते, तो यानी कि अध्यास्ते के कारण यहाँ पर क्या आ गया? द्वितीय एक वचन। नहीं तो हम करते अर्धासने, अध्या अध्यास्ते ना होता तो सिर्फ आस्ते होता तो हम क्या करते? अर्धासने। तो आपको समझ में आ गया होगा। इसी प्रकार से जब आप चैप्टर पढ़ते हैं तो आप इन बातों का ध्यान रखा करो, क्योंकि जब तक हमारी व्याकरण शुद्ध नहीं होगी हम पुस्तक में वैसे ही उलझ जाएंगे। आगे आया उपान्व, उपान्वध्या ध्वस है। थोड़ा सा मेरे चश्मे का नंबर शायद बढ़ गया है, मेरे को थोड़ा विजिबल नहीं हो रहा है। उपान्वध्या ध्वंस है। यदि वस धातु के पहले उप, अनु, अधि, आंग उपसर्ग आए तो इसके आधार में भी द्वितीय विभक्ति होती है। यानी कि वस धातु से पहले अगर ये उपसर्ग लगे हों, उप, अनु, पीछे यानी कि अधि, आंग, तो भी द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है। लेकिन अगर ये उपसर्ग ना लगे, जैसे मैंने अभी आपको बताया था अधि में अधि ना लगे तो वहाँ पे सप्तमी, और ऐसे ही अगर ये उप ना लगे तो यहाँ पे सप्तमी। लेकिन उप लग गया तो यहाँ पे द्वितीय। हरि वैकुंठम उपवस्ति, भगवान स्वर्ग में रहते हैं। अगर तुम इसको देख के बनाते हो तो कहोगे मैडम यहाँ तो सप्तमी आएगी, लेकिन मैंने क्या बोला कि अगर ये उप, उप लग गया धातु से पहले तो यहाँ पर द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होगा। मोहने गृहम उपवस्ति, अनुवस्ति, अधिवस्ति, आवस्ति, कुछ भी आ जाए मीनिंग सेम है। मोहन घर पर रहता है। वस्ती का मीनिंग भी सेम है, रहता है। उपवस्ती आ जाए तो भी रहता है, अनुवस्ती आ जाए तो भी रहता है, अधिवस्ती आ जाए तो भी रहता है। आगे आया अभिनिविशाश्च, यानी कि विश्व धातु से पहले यदि अभी आ जाए और नी उपसर्ग आए तो भी इसके आधार में, आधार में क्यों कह रहे हैं बार बार कि अगर ये नहीं आएगा विष धातु से पहले उपसर्ग तो ये सप्तमी में रहेगा, और अगर ये आ गया तो यहाँ पर द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होगा। कृष्ण है सन्मार्गम अभिनिवेशते, यानी कि कृष्ण अच्छे मार्ग का अनुसरण करता है। अभिनिवेशते मतलब अनुसरण करता है। आगे आया वार्तिक उभस उभ सर्वतसो कार्य, यानी कि उभयतः मीन्स दोनों तरफ, यानी कि उपपद विभक्तियां भी हैं। सर्वतः सब तरफ, दिक धिक्कार, ऊपर ऊपरी ठीक ऊपर, अधो अधः ठीक नीचे। शब्दों की जिससे सन्निकटता प्रतीत होती है उसमें भी द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है। आइए इसका भी एग्जाम्पल देख लेते हैं।
कृष्णम उभयतः सर्वतो वा गोपः सन्ति। कृष्ण के दोनों ओर या चारों तरफ़ वाले, चारों तरफ़ ग्वाले हैं। तो यानी कि उभयतः के योग में कृष्णम में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग, ये संधि हो गई कृष्णम उभयतः। क्लियर? और या फिर सर्वतः आ गया, या वा का मीनिंग क्या हो गया? या, और सर्वतः का मतलब चारों तरफ़, तो भी कृष्ण में या उभयतः आए या सर्वतः आए तो आपने कृष्ण में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग करना है। धिक धिक मूर्ख, मूर्ख को धिक्कार है, हाय हाय, ये मूर्ख व्यक्ति है। धिक धिक का मतलब हाय हाय भी होता है। बच्चे बहुत बार पूछते हैं मैडम धिक का मीनिंग क्या होता है। ऊपर ऊपरी लोकम हरि, हरि संसार के ठीक ऊपर है। अभी आप उसमें आया था उपपद विभक्ति में या वार्तिक में कि ऊपर ऊपरी आए या अधोहरे आए, तो दोनों में ही द्वितीय विभक्ति का प्रयोग। तो ऊपरी ऊपरी लोकम हरि, तो लोकम में कौन सी भक्ति आ गई? द्वितीय। आगे अभितय परितय समय निक्षा हा प्रतियोगी अपि, यानी कि इन सब के योग में भी द्वितीय विभक्ति का प्रयोग। बहुत बार मैंने देखा है अभितय का मीनिंग वैसे दोनों ओर होता है, लेकिन कुछ बुक्स में सब तरफ़ दिया हुआ है। हालाँकि इससे पहले द्वितीय विभक्ति का ही प्रयोग होता है, लेकिन कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इसका अभितय का मीनिंग हमने तो दोनों ओर ही पढ़ा है, लेकिन मैंने कुछ पुस्तकों में देखा है वहाँ पे कई कई जगह सब तरफ़ दे रखा है। परितः चारों तरफ़, समय निकट, निक्षा निकट, हा हाय तथा प्रति की तरफ़ यानी कि की ओर, की ओर के लिए भी द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है। जैसे ग्रामम अभितः या परितः हो, यानी कि गाँव के दोनों ओर, अभितः आ जाए या उभयतः आ जाए, दोनों का मीनिंग दोनों ओर होता है। गाँव के दोनों ओर या चारों ओर। आम वृक्षाः सन्ति, आम के पेड़ हैं। विद्यालयम निक्षा समया वा नदी अस्ति, निक्षा आ जाए या समय आ जाए, दोनों के योग में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग। विद्यालय में कौन सी विभक्ति आ गई? द्वितीय। विद्यालय के पास नदी है, कौन सी? चाहिए वाला वर्ड लगाओ, चाहिए वाला, इसलिए यहाँ पर वा लगा दिया। व्याघ व्याघ हरिणाम प्रति अपश्यत, बहेलिए ने हिरण की तरफ़ देखा, तो यानी कि की ओर देखा, प्रति, प्रति के योग में हरिणाम द्वितीय विभक्ति का प्रयोग। लास्ट हमारे पास एक और है, अंतरा अंतरेण युक्ते, यानी कि अंतरा बीच में और अंतरेण बिना और ऋते बिना। ये जो विना शब्द है, विना के योग में द्वितीय, तृतीय और पंचमी तीनों का प्रयोग किया जाता है। आप विना के साथ द्वितीय भी लगा सकते हैं, विना से पहले तृतीय भी लगा सकते हैं और विना से पहले पंचमी भी। लेकिन हम यहाँ पर द्वितीय विभक्ति कर्म कारक पढ़ रहे हैं तो हम द्वितीय ही बता रहे हैं। अंतरा बीच में, अंतरेण विना तथा ऋते विना के योग में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है। अच्छा, यहाँ पर अंतरेण का मीनिंग बताया हुआ है बिना।
अंतरा त्वाम मा हरि, माम हरि, हरि तुम्हारे और मेरे बीच में है, हरि तुम्हारे और मेरे बीच में है, यानी कि अंतरा आ गया, इसलिए दोनों में कौन सी आ गई? द्वितीय। त्वाम अंतरेण तुम्हारे बिना, त्वाम बिना तुम्हारे बिना, त्वाम ऋते तुम्हारे बिना, या वामिस या, यानी कि कुछ भी आ जाए, बिना आ जाए, अंतरेण आ जाए, ऋते आ जाए। और मैंने आपको बताया था बिना के योग में तृतीय और पंचमी भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे त्वत भी आ सकता है और त्वया भी आ सकता है और त्वाम भी आ सकता है, लेकिन अंतरेण और अंतरा आ जाए, अंतरेण आ जाए, अंतरा तो आ ही गया, अंतरेण आ जाए या ऋते आ जाए तो यहाँ पर द्वितीय। और ऋते के साथ भी पंचमी विभक्ति का प्रयोग होता है, वहाँ पे भी कोई रॉन्ग नहीं कर सकता। त्वाम ऋते वा कै तत्र गमिष्यति, तुम्हारे बिना वहाँ कौन जाएगा। तो ये हुआ कर्म कारक। मैं जानकर एक एक कारक करके पढ़ा रही हूँ ताकि आप बच्चों को ज़्यादा लंबी वीडियो ना लगे और आप लोग ध्यान से समझ सकें, और इसे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। धन्यवाद।